नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे question number 3.19 and 3.20 chapter third motion in straight line NCERT class 11 physics कर रहे हैं। तो क्वेश्चन है हमारे पास, suggest a suitable physical situation for each of the following graphs. हमें ये ग्राफ्स कुछ दिए गए हैं, ए बी सी इस तरह से ग्राफ दिए गए हैं और कोई एक फिजिकल सिचुएशन हमें बतानी है कि जो इन पे सूट करे। तो यहाँ पर देखिए जो ग्राफ है हमारा वो x और t के बीच में है, यानी कि पोजीशन और टाइम के बीच में है। तो इसके लिए क्या सुटेबल पोजीशन बनती है, पहले हम इस ग्राफ को समझते हैं। देखिए जो लाइन है यहाँ से इस तरह से चली है, पहले यानी कि कोई भी चीज़ थी वो रेस्ट पर थी, क्योंकि पोजीशन उसकी चेंज नहीं हुई, सिर्फ जो है टाइम के साथ ही वो आगे चल रही है, या कहें कि यहाँ रेस्ट पर है तो पोजीशन चेंज नहीं हुई, यानी कि इसी टाइम के साथ यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, सारी जगह ये रेस्ट में है। एकदम से फिर उसके अंदर पोजीशन चेंज आता है और वो ऊपर की तरफ जाती है, एक तरह से ऐसे कह सकते हैं। और फिर से जो है वो नीचे की तरफ आती है, या कहें कि उसकी वेलोसिटी रिड्यूस हो रही है, पोजीशन चेंज हो रही है, और फिर ये नेगेटिव की तरफ आती है, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में आती है, और फिर से ये कांस्टेंट हो जाती है। ये ग्राफ हमारा बनता है। तो चलिए इसको समझते हैं ये क्या दिखाता है। ये हमें एक तरह की फुटबॉल को किक करने की स्थिति दिखाता है। मान लीजिए कोई एक फुटबॉल है या फिर बॉल है जिसको आपने किक किया, अब ये बॉल है, इसको किक किया। अब ये बॉल पहले क्या थी, ये रेस्ट में थी, रेस्ट में थी यानी कि ये जो चीज़, ये जो लाइन है ये दिखा रही है। ये जैसे ही इसको किक किया गया, किक करने के बाद एकदम से इसकी जो पोजीशन चेंज होगी और वो इस वॉल से टकराएगी और वेलोसिटी इसकी जो है बढ़ेगी, इस तरह से दिखाया है। तो ये लाइन है इस तरह से, और फिर जब इसे टकराएगी और रीबाउंड होकर ये वापस आएगी, यानी कि ये दिखाया गया है अप और डाउन लाइन दिखाई गई है, ये अप और डाउन डिक्रीज होगी रिबाउंड होने के बाद, और फिर वो अपोजिट डायरेक्शन में आएगी, यानी कि अपोजिट डायरेक्शन में नीचे की लाइन ये दिखाई गई है, और फिर वो जो है रेस्ट पर आ जाएगी, यानी कि वो रुक जाएगी किसी चीज़ से टकरा कर, या कोई दूसरी वाल होगी अपोजिट में, या कोई दूसरा प्लेयर होगा तो वो उसको रोक लेगा। तो ये स्थिति को दिखाती है। फुटबॉल किकिंग की आप बात कर सकते हैं, या किसी बॉल को आपने बॉल पे मारा और वो रिबाउंड होकर आपके पास आई, आपने उसको रोक लिया, इस तरह से ये सिचुएशन ये दिखाती है। जो सेकंड सिचुएशन है, सेकंड ग्राफ के अंदर, ये जो हमारा ग्राफ है ये वी और टी के बीच में है, वी और टी के बीच में। अब यहाँ पर देखिए वेलोसिटी और ये जो है अप से डाउन की तरफ आ रही है, फिर और कम, फिर और कम, इस तरह से ये जो है बिल्कुल जीरो पे आ रही है, यानी कि वेलोसिटी टाइम के साथ कम होती जा रही है। इसकी आप कई सिचुएशन ले सकते हैं। एक तो मान लीजिए कोई बॉल है और ऊपर से आपने उसको गिरा दिया, हाइट से गिरा दिया, ये हमारे पास बॉल है और आपने इसको हाइट से गिरा दिया, ये ग्राउंड है और ग्राउंड से टकरा कर ये आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे टकराई आहिस्ता आहिस्ता ये जो है रेस्ट में आ जाएगी। ये सिचुएशन बनती है टाइम के साथ। या फिर मान लीजिए कोई स्प्रिंग है, उस स्प्रिंग को आपने एकदम से फोर्स लगाई और छोड़ दिया। तो ये जो है इस तरह की जो सिचुएशन है आराम आराम से ये रेस्ट पर आ जाएगा। ये सारी सिचुएशन इसके अंदर जो है आप ले सकते हैं। तो ये सिचुएशन इसके अंदर आती है। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो है ग्राफ हमारा एक्सेलरेशन और टाइम के बीच में। तो यहाँ पर देखिए पहले तो एक्सेलरेशन ये जो लाइन है इस तरह से दिखा रही है कि कांस्टेंट है ये, या कहें कि वेलोसिटी कांस्टेंट है। एकदम से एक्सेलरेशन आती है इसके अंदर और फिर से जो है वो डाउन हो जाती है। तो इसकी भी दो तीन सिचुएशन आप ले सकते हैं। मान लीजिए कोई कार है, रोड पर जा रही है, पहले तो कांस्टेंट वेलोसिटी के साथ चल रही थी, लेकिन एकदम से वो अपनी गति बढ़ा देता है और फिर से जो है वो उसको कम कर देता है, वो आप कह सकते हैं। और ओवरटेक करना, किसी को ऐसे कह सकते हैं कि ओवरटेक करना पड़ गया, एकदम से गति बढ़ाई और फिर से उसने वही स्पीड जो है कांस्टेंट जो है अपना ली। या फिर जो दूसरी स्थिति आप कह सकते हैं इसके अंदर कोई क्रिकेट बॉल है, क्रिकेट बॉल जो है बैट से टकराई, एकदम से उसके अंदर जो है उसके रिड्यूस या कहें कि एकदम से एक्सेलरेशन उसकी बनी। पहले तो ये जो है इस गति पर थी, एकदम से एक्सेलरेशन बनी और फिर से जो है वो डाउन चली गई, यानी कि आहिस्ता आहिस्ता रुक जाएगी वो। तो कोई भी स्थिति आप इसके अंदर ले सकते हैं। तो ये जो है ग्राफ इन फिजिकल सिचुएशन से मैच करते हैं, या फिर जो है आप ऐसा भी कह सकते हैं कि एक नेल के ऊपर हैमर को जब आप जो है इम्पैक्ट करते हैं, वो सिचुएशन भी यहाँ पर बन जाती है। तो इस तरह से जो है कोई भी सिचुएशन आप इसके अंदर ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर क्या है, फिगर दी गई है हमें, gives the X T plot of a particle. एक पार्टिकल जो है वन डायमेंशनल मोशन को एग्जीक्यूट कर रहा है और सिंपल हार्मोनिक मोशन है। तो सिंपल हार्मोनिक मोशन के अंदर ये वेव इस तरह से दिखाई गई है इस ग्राफ के अंदर। तो हमें साइंस बताने हैं, साइन पॉजिटिव है नेगेटिव है वो चीज़ बतानी है, पोजीशन का, वेलोसिटी का और एक्सेलरेशन का, और इतने टाइम पर बताना है, यानी कि 0.3 सेकंड पे, 1.2 सेकंड पे और माइनस वन पॉइंट टू सेकंड पे। 0.3 सेकंड की बात कर लें तो ये टाइम है यहाँ, ये पोजीशन है। अब देखिए जो टाइम है 0.3 का क्या मतलब है, 0 और यहाँ पे लगभग 0.3 होगा, क्योंकि यहाँ पर तो 1 है तो 0.3 यहाँ के लगभग होगा। अगर यहाँ पर अगर हम देखें, पहले जो एक्सेलरेशन होती है सिंपल हार्मोनिक मोशन में, उसका फॉर्मूला होता है minus omega square x, omega angular frequency यहाँ पर होती है। अब यहाँ अगर t 0.3 सेकंड पे देखें तो हमें जो x v और जो एक्सेलरेशन है वो क्या मिलती है, x हमारी नेगेटिव होगी क्योंकि ये नीचे की तरफ जा रही है वेव, v भी नेगेटिव होगी क्योंकि ये जो है नीचे की तरफ है तो नेगेटिव होगी, और एक्सेलरेशन जो है वो पॉजिटिव होगी, क्यों, क्योंकि यहाँ पे देखिए माइनस यूज़ किया गया है, तो पोजीशन अगर नेगेटिव है यहाँ पर देखिए तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव हो जाएगी, ये आप कह सकते हैं।
तो एक्सेलरेशन इस इक्वेशन के थ्रू, इस इक्वेशन के थ्रू हम देखें तो ये पॉजिटिव हो जाती है। इसी तरह से जो 1.2 सेकंड है उस पर अगर हम देखें तो x जो है 1.2 सेकंड यहाँ से 1 से ऊपर, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए x भी पॉजिटिव है, v भी पॉजिटिव है, लेकिन एक्सेलरेशन नेगेटिव हो जाएगी क्योंकि इस इक्वेशन से, ये जो इक्वेशन है इससे यहाँ माइनस साइन दिया गया है तो ये नेगेटिव हो जाएगी। इसी तरह से जो माइनस वन पॉइंट टू सेकेंड पर देखें, माइनस वन पॉइंट टू सेकेंड का मतलब क्या है, माइनस वन से आगे यहाँ पर। अब नेगेटिव साइड हम चल रहे हैं, यानी कि x ऊपर है, x यहाँ पे है, तो यहाँ पे x तो नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन नेगेटिव चल रहे हैं तो v और जो एक्सेलरेशन है ये दोनों पॉजिटिव हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये दिखाया गया है। तो इस तरह से इस ग्राफ के थ्रू अलग अलग टाइम पे हम पोजीशन, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की वैल्यू को निकाल सकते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।